Three nil three nil at Anfield और यूरोपा लीग में liverpool ने बिल्कुल भी एक पैर बाहर रख दिया है। कंप्लीटली डिजास्ट्रस परफॉर्मेंस और परफॉर्मेंस की बात करेंगे, बाकी सारी चीजों की भी बात करेंगे, but this is possibly possibly इस सीजन का वर्स्ट परफॉर्मेंस था ये। थ्री नील होम पे हम atalanta से हार गए हैं। और पहली पहली बात liverpool पे बात करने से पहले मैं एक चीज बोलना चाहता हूँ, Atalanta have totally deserved this win. उनका मैनेजर, उनके प्लेयर्स, स्कमाका, यू नो डेरून, डिकेलेटेर, जिसका प्रोनाउंसिएशन मैं डेफिनेटली गलत बोल रहा हूँ, यू नो सारे प्लेयर्स उनके, बहुत सारे प्लेयर्स उनके, आप उनकी सारे प्लेयर्स की बात करो, दे वांटेड इट मोर। बहुत अच्छे से उन्होंने ये अपनी फुटबॉल खेली है और बहुत ज्यादा क्रेडिट जाता है to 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 Atalanta, to Gasperini. Scamacca की बात तो मैंने की ही, मारियो पसालिच, जितने भी उनके प्लेयर्स हैं, उनका डिफेंस, उनका goalkeeper, they just wanted it much more than us and they were a far more superior side than Liverpool. इसमें कोई डाउट नहीं है, ये कंप्लीटली डिजर्व विक्ट्री है for Atalanta. Now coming to this match, और सबसे पहले थोड़ा इसको ब्रेक डाउन करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं टीम सिलेक्शन की। तो टीम सिलेक्शन की जहां तक बात है, डिफेंस से, से आप स्टार्ट करोगे तो इस मैच में हमने सिमिकास को एक स्टार्ट दिया, ठीक है। उसके बाद कोनाटे और वैन डाइक, ये आपकी first choice centre back pairing है फॉर एनी सीजन। मतलब अगर आप इसमें मैटिप फिट भी हो जाएं तो भी आपकी प्रेफर्ड सेंटर बैक पेयरिंग क्या होगी, कोनाटे और वैन डाइक, वो इस मैच में खेल रहे थे। राइट बैक पे ऑफकोर्स आपने गोमेज को स्टार्ट किया, लेफ्ट बैक और राइट बैक दोनों के डिसीजंस गलत हुए, बट उसके बारे में हम बाद में आएंगे। जहां तक मिडफील्ड की बात की जाए, so the way we started this game was again आपने एंडो को स्टार्ट दिया, आपने मैकेलिस्टर को स्टार्ट दिया, ये दोनों प्लेयर्स आपके फर्स्ट चॉइस सेंटर बैक्स हैं। तो अगेन यहाँ पे आप ये नहीं बोल सकते कि आपके प्लेयर्स फिट नहीं थे, राइट। फिर उसके बाद अगर आप आ जाओ तो आपने कर्टिस जोन्स को यहाँ पे स्टार्ट दिया जो कि एक इंजरी के बाद फिट होके आए थे। जहां तक फॉरवर्ड लाइन की बात है, Darwin Nunez, Cody Gakpo, Harvey Elliott, yes यहाँ पे आप थोड़ा बोल सकते हो कि हमने चेंजेस किए क्योंकि हार्वी एलियट आपके फर्स्ट चॉइस राइट पे नहीं रहते हैं, कोडी गैक्पो फर्स्ट चॉइस आपके जो है वो लेफ्ट पे नहीं रहते हैं, बट स्टिल आपने ग्यारह में से Van Dijk, Konate, Mac Allister, Endo, right, चार हो गए आपके, एंड then Darwin Nunez, पांच, ग्यारह में से पांच प्लेयर आपके फर्स्ट चॉइस जो थे वो आपने मैच में स्टार्ट किए। जिस तरह से मैच स्टार्ट हुआ, पहले पांच मिनट में हम फिर भी थोड़ा अर्जेंसी दिखा रहे थे। करीब पंद्रहवें मिनट के पास डार्विन नूनेस के पास एक चांस आता है जिसको वो कंप्लीटली स्क्वांडर कर देते हैं, और you know वो आप क्या बोलेंगे उस तरह के मिस को? There is there is a point where you stop defending कि वर्क रेट अच्छा है और बाकी सारी चीजें अच्छी हैं, ये सारे चांसेस आपको फिनिश करने पड़ेंगे। यस, डार्विन नूनेस के थर्टी वन गोल्स एंड असिस्ट्स हैं, but this is there is football में मैं हमेशा बोलता हूं कि स्टैट्स के बियॉन्ड एक चीज आती है और प्योर स्टैट्स के ऊपर आप फुटबॉल को जज नहीं कर सकते।
<clears throat> यहाँ पे ये जो पार्ट है सीजन का, यहाँ पे you need क्लिनिकलिटी, यहाँ पे आप फिनिश नहीं करोगे तो you will suffer, जो हमने देखा कल के मैच में। गोलकीपर की बात की जाए, क्वीवन केलेहर जो पहला गोल कंसीड किया, यस डेफिनेटली हम क्वीवन केलेहर को वहां पे थोड़ा ब्लेम कर सकते हैं, वो वो गोल बचा सकते थे, लेकिन आप अगर ध्यान रखो तो पहले दो तीन मिनट में क्वीवन केलेहर ने एक बहुत ही अमेजिंग सेव निकाला। He put literally put his body on the line, उनके फेस पे लग के बॉल डिफ्लेक्ट हुई है, और नहीं तो वो वहीं पे हम पीछे जा सकते थे when it come when it comes to the when it comes to the starting of the game, जो कि हमारा एक मतलब थीम रहा है liverpool का। इस इस सीजन हमने बहुत बार देखा है कि मैच स्टार्ट होता है, हम कंसंट्रेशन अपना मेंटेन नहीं कर पाते हैं मैचेस में और हम शुरू में गोल कंसीड कर कर जाते हैं। जो यहाँ पे भी हमने पहला गोल कंसीड किया वो तो पहले भी हो जाता, but Caoimhin Kelleher stopped it. Now speaking of the defence, यार सिमिकास का परफॉर्मेंस कंसिस्टेंस कंसिस्टेंसी एक बहुत बड़ा इशू रहा है और इस मैच में भी हमको ये दिखा। Yes did not get into the game. अगर आप जो पहले गोल की मैं अभी बात कर रहा था जो केलेहर सेव कर सकते थे, अगर आप उस उसको ये देखो तो आप अगर उस उस पैसेज ऑफ प्ले को देखोगे तो ज़ापाकोस्टा हैड मतलब वो तो भागते भागते शायद मतलब liverpool से एवर्टन के ग्राउंड पहुंच जाते, इतनी इतना स्पेस दे दिया था उनको। प्रेसिंग, हम we pride ourselves on pressing, but बहुत बार हमारे बहुत सारे प्लेयर्स जो प्रेसिंग करते हैं वो पॉइंटलेस प्रेसिंग के जैसा लगता है कि बस you are chasing shadows. ये मैंने मैच में फर्स्ट हाफ में बोली थी और बहुत सारे लोग डिसएग्री किए थे कि हम वी आर चेजिंग शैडोज, एक अननेसेसरी प्रेसिंग, आप जाके कुछ प्लेयर्स को प्रेस कर रहे हो जो you are just playing into their hands. Gasperini is a very experienced coach, वो आपको क्या लगता है कि वो पांच मिनट में ये चीजें स्पॉट नहीं करेंगे कि ये प्रेस जो कर रहे हैं इसका कोई इफेक्टिवनेस नहीं है और बहुत सारे स्पेसेस खोल रहे हैं। और वही हुआ, एक बॉल डाली जिसको ज़ापाकोस्टा ने चेज किया और you know the ball comes in, brilliant finish by uh, Gianluca Scamacca. He will be delighted क्योंकि वेस्ट हैम में जब वो आए थे तो उनका he never really got going at West Ham और वहां पे उनका परफॉर्मेंस एक उनको हमेशा की तरह you know he was declared a flop, he goes to Atalanta and he is now playing well there. और कल तो उन्होंने इंग्लैंड में आके you know अच्छी परफॉर्मेंस दी, तो he will be delighted. Scamacca brilliant finish यार। Now फर्स्ट हाफ में we were absolutely all over the place. Yes, अगर अगेन स्टैट्स आर कितने मिसलीडिंग होते हैं, अगर आप प्योरली स्टैट्स की बात यहाँ पे करोगे ना तो मैं आपको बताता हूँ, if pure अगर आप जस्ट स्टैट्स की बात कर लो तो 70.2% पोजीशन था liverpool के पास इस मैच में। पांच शॉट हमारे ऑन टारगेट थे, you know when when it comes to Atalanta उनके सात टारगेट ऑन ऑन शॉट थे, उन्नीस अटेम्प्ट हमारे थे, उनके ग्यारह थे, राइट। ये सत्तर परसेंट पोजीशन, उन्नीस उन्नीस अटेम्प्ट, पांच ऑन टारगेट, आप अगर किसी को स्कोर नहीं बताओगे तो आप बोलोगे तो कम से कम दो गोल तो मार ही लिए होंगे, क्योंकि आपके पास you know आप मोहम्मद साला को ले आए थे, आप बाद में लुइस डियाज को ले आए थे, um, Un unbelievable when it comes to the finishing. पता नहीं इस टीम को मतलब कोई काला जादू किया है, किसी ने कुछ सुंघा दिया है, क्या हुआ है मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अब you know is it over reaction, is it over reaction? I think एक चीज तो मैं सेम्बलेंस में रख के बोलना चाहूंगा, आई थिंक क्रिस्टल पैलेस के अगेंस्ट हमको ये पता चल जाएगा कि if this is just a you know just थोड़े तीन चार मैचेस का एक ब्लिप था कि now the team has really mentally affect हो गया है उनको, uh, या फिर कुछ और हो गया है उनके साथ, या फिर you know players को पता नहीं क्या हुआ है। जहां तक फटीग की बात है यार, बहुत सारे प्लेयर्स ने नहीं स्टार्ट किया था। Konate did not start against United, right? आपके फॉरवर्ड लाइन में अगर आपको बोलो तो कोडी गैक्पो ने यूनाइटेड के साथ स्टार्ट नहीं किया था, हार्वी एलियट ने यूनाइटेड के साथ स्टार्ट नहीं किया था। और और अब फाइनली थोड़ा बात कर, करना चाहता हूँ, मतलब बिफोर गेटिंग टू that मैं एक चीज बोलना चाहता हूँ कि ये completely down to managers, players, everybody. Defence was all over the place. Van Dijk ने तीसरे गोल के लिए पूरे गांव को ऑफसाइड रखा हुआ, ऑन साइड रखा हुआ था, राइट? You don't expect कि आपका जो मेन डिफेंडर है जिसने इतना अच्छा परफॉर्म किया भी है इस season, he is he is definitely one of the players of the season, वो इतना बेसिक मिस्टेक करेगा, क्योंकि जस्ट वो अपना रन रन इन चेक कर लेते तो वो गोल ऑफसाइड हो जाता, टू निल होता, you would you would still have a slight chance. Mohamed Salah, अब Mohamed Salah again he scored an offside goal. Robertson ने क्रॉस, बहुत अच्छा क्रॉस डाला था यार, आपको दिख रहा है, प्ले दिख रहा है आपको कि you know Robertson के पास बॉल आ रही है, obviously he is going to cross to you ना, तो आप अपना टाइम थोड़ा रन कर लो, थोड़ा सा एक सेकंड डिले कर लो। Mohamed Salah is a very fast player, कोई जरूरत नहीं थी कि आपको बॉक्स में सबसे पहले अराइव करना है, you have to arrive at the right time. तो वो चलो, वो मतलब माइन्यूटली ऑन ऑफ साइड था, but it was offside and that goal could have been a very easy goal. Two one पे you know मामला पूरा बदल जाता। वैसे तो डार्विन नूनेज अपना चांस फिनिश कर देते कर देते तो वन ये हो जाता तो वो हो जाता, उससे बात नहीं है। बात यह है कि डार्विन नूनेज ने मिस किया और साला ने अपना रन टाइम नहीं किया। Van Dijk very poor in defending, Konate ने ऐसी कोई बहुत बड़ी गलती नहीं की, but sloppy throughout the throughout the game. Endo, I don't know यार, फटीग है क्या है इस मैच में, you know एंडो कितनी बार बॉल लूज किया यार। तीसरे गोल के लिए Szoboszlai clearly responsible, loses the ball in the middle of the park and then you know Atalanta come and score. Pasalic का गोल आता है and the tie is killed. Now अब मैं बात करना चाहता हूं, जो लोग बात कर रहे हैं कि ये मैच रेस्क्यू हो सकता है कि नहीं, I think this game is gone, right? I would love to be proven wrong. मेरे को अगर कल कल जाके अगले हफ्ते liverpool इटली में जाके four nil, five nil, five one, five two, whatever the score line might be यार, वो जीत का मेरे को गलत प्रूव कर दे, मेरे से ज्यादा खुश कोई नहीं होगा। But according to me this tie is finished, क्योंकि आप पहली बात, अवे फ्रॉम होम खेल रहे हो, Gasperini is a very experienced coach और Atalanta is a team, मैं आपको एक चीज बता दूं कि वो दो किकआउट, दो नॉकआउट कॉम्पिटिशन्स में अभी भी अलाइव हैं when it comes to Atalanta की साइड। ये इनकी first side, first string team भी नहीं थी, इनके बहुत सारे प्लेयर्स इंजर्ड थे। अगर आप Atalanta का ये स्क्वाड देखो तो, तो अगर आप ये बोल रहे हो कि हमारे, हम, हमारे प्लेयर्स इंजरी से वापस आए हैं, this was not even a proper Atalanta team. So वो एक्सक्यूज हम नहीं दे सकते कि नहीं Atalanta तो मतलब वो तो हार के उनके they had nothing to play for. नहीं यार, उनके पास भी प्लेयर्स नहीं थे, उन, उन्होंने भी इसके पहले कैलियारी से वो लोग हार के आ रहे थे और यहाँ पे you know they come to Anfield and they give a performance for the ages. Again you have to give credit, you can not just talk about कि हमारे में ये प्रॉब्लम थी और वो प्रॉब्लम थी। यहाँ पे आपको बस Atalanta को क्रेडिट देना पड़ेगा। They were the better side, they played better and they got the result that they wanted. Now so when it comes to the comeback, नहीं, मुझे नहीं लग रहा है कि इस मैच में कमबैक हो पाएगा। इट्स, इट्स अब कुछ लोग बोल रहे हैं कि is it a blessing in disguise, is it really? Because आप ब्लेसिंग इन डिस्गाइज तो तब होता ना, मान लो कि अगर हम पिछले हफ्ते ओल्ड ट्रैफर्ड पे गए होते, जीत के आ गए होते, वहां पे हमने पूरी अपनी टीम खिला दी होती, यहाँ पे बच्चे खेल रहे होते, तो आप बोलते कि चलो ठीक है बच्चों को खिला दिया, we threw away this competition. लेकिन नहीं, we played a strong team, we played a strong team and then we still lost. तो मुझे नहीं लगता इस मैच में कमबैक के चांसेस हैं। It, it is, we can not keep praying for miracles कि हर बार एक मिरेकल हो जाए और हर बार हम एक you know Barcelona के साथ जो किया था हर बार हम वो चीज करते हैं, वैसा पॉसिबल नहीं होता है। नाउ लास्टली मैं एक चीज बात करना चाहता हूं अबाउट दी लोकल सपोर्ट। तो इस मैच से पहले एक डिसीजन लिया गया था टू परसेंट टिकट्स में प्राइस को इंक्रीज करने का, और उसकी वजह से you know the local supporters group उन्होंने बहुत बेसिकली एक डिसीजन लिया कि इस मैच में कॉप के ऊपर एक भी फ्लैग नहीं होगा। और एटमॉस्फेयर की भी अगर आप बात करो तो बहुत ज्यादा फ्लैट था, क्योंकि उन्होंने बोला था कि they want to protest against the owners जिन्होंने टू परसेंट इंक्रीज किया है पिछले छह या सात साल में, एक छोटा सा इंक्रीज है। अब चलो उसके ऊपर मैं नहीं घुसूंगा because देखो यार वहां की इकोनॉमिक्स मैं नहीं जानता, तो मैं उसके ऊपर बहुत ज्यादा कमेंट नहीं करने वाला हूं। लेकिन एज अ फैन मैं एक चीज ये बोलूंगा कि ये क्लॉप का लास्ट यूरोपियन गेम हो सकता है at home, and this is how, this is the kind of atmosphere that the locals have produced. सही है गलत है, अगेन मैं कोई एक्सपर्ट नहीं हूं, but I was very disappointed यार कि आपका इतना लेजेंडरी मैनेजर छोड़ के जा रहा है and you chose to produce this kind of an atmosphere at home for his last, possibly last European game. तो that is another thing, atmosphere की वजह से आप मैच जीतते नहीं हो, लेकिन उसका डेफिनेटली एक फर्क पड़ता है। बहुत सारे मैचेस में हमने देखा है एनफील्ड ट्वेल्थ मैन का रोल करता है, But यहाँ पे तो you know even the crowd was very very flat. So now, और आखिर में बात करना चाहता हूं मैं कि इसका इफेक्ट क्या होगा you know Premier League campaign के ऊपर। तो आपके जो है ना सात मैच बचे हैं प्रीमियर लीग में, आपकी टीम आ गई है वापस। ट्रेंट भी कल बेंच पे थे, जोटा भी कल आए थे, जोटा ने तो खेला of course, Alisson will be back very very soon. अब तो यही बचा है प्रीमियर लीग में, आप जितना हाईएस्ट फिनिश कर सको कर सको, मतलब you are still joint top points के पॉइंट्स के ऊपर, और वो भी आपके हाथ में नहीं है। So Palace becomes like your Champions League final, World Cup final, जो बोलना है आपको बोलो। पैलेस का गेम ना वन वो बन गया है अभी। This is now on the players and the manager and everybody, क्योंकि हाँ लास्टली एक चीज और मैं बोलना भूल गया, यर्गन क्लॉप के substitutions also were very poor. I don't think Harvey Elliott को रिमूव करने की कोई जरूरत थी। हार्वी एलियट और कोडी गैक्पो ही दो ऐसे प्लेयर्स थे जो थोड़ा ट्राई कर रहे थे। क्वीवन केलेहर ऑफ कोर्स, उन्होंने दो बहुत अच्छे सेव निकाले। यस I know जो गोल पहला कंसीड किया वो सेव हो सकता था, बट क्वीवन केलेहर ने दो बहुत अच्छे सेव निकाले, अदरवाइज तो ये मैच शायद फाइव नील खत्म होता। फाइव नील में तो आप मत, इटली जाने की भी जरूरत नहीं थी, यहीं से चिट्ठी लिख के भेज दो, ठीक है। नाउ कमिंग टू, और यर्गन क्लॉप के substitutions did not make make sense. So um, even even Klopp, again, I love Jurgen Klopp, but he is also not blameless for this loss. Now, lastly, uh, बात करते हैं, वापस आते हैं प्रीमियर लीग के ऊपर। ये अब आपका पैलेस के अगेंस्ट मैच, हर मैच जो बच गया प्रीमियर लीग में, it becomes a Champions League World Cup final, जो भी आपको बोलना है, it becomes a final. And वहीं पे आपको देखना पड़ेगा कि आप क्या करेंगे, because otherwise the mental strength of this team will be questioned as it should be questioned, और यहाँ पे there there is no place to hide. This was our review. आप बताइए comments सेक्शन में आपको क्या लगता है, what is what is your opinion, how do you think the season will shape out to be, and we will see you very very soon. Until then enjoy. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और remember one thing, win, loss और ड्रॉ, अप the Reds.